दोस्तो सवाल है कि what did the white minority want from the constitution हम देखते हैं कि South Africa में जो white लोग थे वो minority थे यानि कि उनकी जो आप देखते हैं कि संख्या थी या फिर they were less in number वो कम लोग थे और black लोग majority में थे अभी जो white लोग थे जब देखते हैं कि constitution frame किया जा रहा है इन लोगों ने शुरुवात में discrimination किया था लेकिन हम देखते हैं कि बाद में यह demand करते हैं कि जब constitution बने तो उसके अंदर आप देखते हैं कि उनको protect किया जाए और उनको कुछ privileges और उनकी properties को भी ध्यान रखा जाए ऐसा ना हो कि white लोगों को दवाने वाला constitution बन जाए तो अपने rights की बात आप देखते हैं कि white लोग new constitution के अंदर करते हैं option a is the right option दोस्तों